नमस्कार स्वागत है आपका मेरी चैनल में आई मैं आपके सामने फिर से बड़ा ही असान और जल्दी से बन जाने वाला डिटिंग पैटर्न लेकर आई हूं जिसे आप अपने किसी भी प्रजेक्ट में इस्तमाल कर सकते हैं और यह बनकर बड़ा ही प्यारा आता है तो इसके के लिए हमने कोई भी नमबर आफ स्टिच ले लेने हैं आर और इवन का कोई भी इसमें वह नहीं है आप एक एक स्टिच के ओपर इस डिजाइन को बना सकते हैं तो बूल यहां पर मैंने डबल कर के लिए है क्योंकि यह मोटी हो अगर होगी तो उसके ओपर यह डिजाइन का उबर कराएगा तो सेंपल के लिए यहां पर मैंने दस फंदे ले लिए हैं आट फंदों का हम डिजाइन बनाएंगे और दो फंदे मैंने एजिंग के लिए लेफ्ट और राइट साइड डे लिए हैं तो देखें आपने बार्डर के बाद जो है फस्ट रो बनानी है तो पहला फंदा जो है बीना बुने हुए हमने उतारना है और अगले जो फंदे हैं वो हमने सीधे बुनने हैं तो यह पैटर्न की हमारी फर्स्ट रो है जो हमने सभी फंदे सीधे बुनते हुए कंप्लेट करनी है कि रांग साइड आगी हमारी रांग साइड हमने सारे फंदे जो है वो उल्टे बुनने हैं और यह हमारी पैटर्न की सेकिंड रो है रांग साइड सारे फंदे उल्टे बुनेंगे यह देखिए अब हमारी थर्ड रो आगी तीसरी स्लाई में हमने देखिए किस तने से डिजाइन बनाएंगे तीसी स्लाई पे पहला हमने एजिंग का फंदा उतारा अब अगला फंदा जो है हमारा यह देखिए इसको हम जैसे सिधा बुनते हैं वैसे ही बुनेंगे पर नीचे नहीं शोडेंगे इस तरह से लूप ले लेंगे अब इसके बाद देखिए दो स्लाई हमने बुनी है ना एंते जाए से डाई इसमें दिखता है एक और यह तो यह сх Fujis से हमने सिलाई टालकी लूप कीच्णी है इस Nov से स्लाई को डाला खी दाला और इस तरह से हमने एक लूप यहां से कीच लिए तो यह देखिए हमारे officer's बुना फिर उसी फंद पाद लिए तो यह ने इस तरह से स्लाइड डालके लूप खिंची और उसी फंदे को हमने फिर से सीधा बुन के छोड़ दिया तो इस तरह से हमने एक के तीन फंदे करते हुए अपने सारे फंदे बुन लेने हैं थर्ड रो के झाल कि अज़िए कि अज़िए कि इसी ताने से हमने एक फंदे को तीन फंदे करते हुए अपने पैटर्न की थर्ड रोग को कंप्लीट का लिया अब आगी हमारी रांग साइड फोर्थ रोग में हम इस डिजाइन को कंप्लीट करेंगे तो यह रधियान से देखिएगा किस तरे से हम करना है पहला हमने एजिंग का फंदा ऐसे बिना बूने उतार लिया अब जो हमारे पास अगले तीन फंदे थे जो हमने एक के तीन फंद को पहले एक करके उल्टा बूल लिया यह देखें एक को छोड के तीन फंदे उल्टे बूल लिये अब इनको हमने तीनों फंदों को लेफ्ट वाली से लाई के उपर इस तरह से उतार लेना है यूं करके अब धागे को पिछली तरफ ले जाएंगे क्योंकि हमने ये तीनों फंदे हैं जो इनको हमने एक अठा करके इनका एक सीधा फंदा बनाना है तीनों फंदों का हमने इस तरह से एक सीधा फंदा निकालना है यहां से यह देखें और इन तीनों फंदों को अब हम नीचे शोड़ देंगे और धागे को अपनी दर्फ करके फिर अगले तीन फंदे जो हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे एक एक करके यह देखें एक उल्टा बुना फिर अगला उल्टा बुना दो होगे और यह तीन उल्टे बुन लिए इनको हमने फिर से सीधा बुनना है इसलिए हम इन तीनों फंदों को लेफ्ट वाली तरफ उता रहे हैं सलाई पे खड़ा रहे हैं और दागे को पीछे करके इन तीनों को इकठा लेके हमने एक फंदा इसका सीधा बना लेना है यूँ करके और छोड़ देंगे फंदे सारे और दागे को फिर पिछे वाले तरफ लिए आएंगे इसी तरह से हमने ये डिजाइन को रिपीड करते हुए जाना है इस सलाई में तीन का फंदों का हमने एक फंदा किस तरह से करना है तो बस यह देखें इस तरह से हमारा ये डिजाइन बनता जाएगा करते हमार। कर दो कर दो कि यह देखिए हमारी फोर्थ रो भी पैटर्न की कम्प्लीट हो गई तो यह बेसिकली दो ही सिलाईयों का डिजाइन है पर इसको स्टार्ट करने से पहले बार्डर के बाद आपने पहले एक सीधी और एकुल्टी स्लाई जुरूर बुनी है क्योंकि हमने दो स्लाई नीचे से हमने एक लूप खीचनी होती है इस पैटर्न के लिए तो अगर आप कुछ और पर प्रजेक्ट बना रहे हैं जिसमें बार्डर नहीं बनेगा तब भी आपने इसी तरह से सीधे पहले एक सीधी स्लाई और एक उल्टी स्लाई बुलने नहीं है और उसके बाद तीसरी स्लाई बुलनी है फिर उल्टी स्लाई बुलनी है और फिर उसके बाद हमने थर्ड रो से फिर से डिजाइन को बना लेना है तो इस तरह से देखिए अब यह कंप्लीट लुक इसकी दीखना शुरू हो जाएगी जब हम इसकी उल्टी स्लाई भी बना लेंगे अब कर आए हैं इसा इसकी लूप यह ऐसे कितना प्यारा अब ये अब ब्रव बर ऑबसा दिजाइन बनकर आता है अत्या है सिर्व हमने दो ही स्लाई दंद Ugh कि बनाई है डिजाइन की और देखे कितनी ब्रेसकी लोक अना शुरू लोगी है अब 2 स्लाइए हमने सीधी और उल्टी जैसे बना ली अब इसके ओपर फिर से हमने ये डिजाइन को रिपीट कर लेना है एक का तीन फंदे करने हैं और उल्टी स्लाइए में तीन फंदों को फिर से एक बना लेना है ये देखें यह देखे मैंने यह पीले रंग पर बनाया है इस डिजाइन को कितना प्यारा लग रहा है इसकी लुक देखे कितनी प्यारी बन कराई है बीज में उपरा साथ डिजाइन बन कराता है और साथ में जाली बनता जाता है और पीछे से देखें बैक साइट से भी कितने पैरा यह लूक लिसकी लग रही है अगर आप इस डिजाइन में शॉल बनाएंगे तो बड़ा ही प्यारा आएगा क्योंकि यह आर्मस दोनों तरब से एक ही जैसी इसकी लूक आती है अगर आप काडियन बनाएंगे तब भी बड़ा प्यारा बन करायगा आप इसको किसी भी अपने प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं अ मिच्छों के स्वेटर बनाईए बड़ों के स्वेटर बनाईए कैप Infinite bin कार्डी गंस बनाईए मफरल मफरल पर बड़ा आचा है क्यों क्योंकि तॉनों तरफ से एक जैसा है तो इतना बुल रिपetrण नहीं लगे से साथ में जाली बनती जाती है और साथ में यह डिजाइन पनकर आता जाता है तो आप इसको अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल करिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद